सासु मा बदल गई कहानी उस घर की है जहां बहु और बेटी को एक माना चाता था लेकिन फिर और शिखा बेटा तुरा सोय में क्यों खुशी रहती है जा रोटी मैं बना लूँगी नहीं नहीं मा जी आप बैठी बस सारा खाना बनी गया है श्वेता को बोल देती हूँ वो खाना लगा देगी सबका सारी भावी मेरे पास वक्त नहीं है मा मुझे पैसे देना पारलर जाना है आहां चली जाना भावी को भी ले जाना वो भी जाने को बोल रही थी पारलर पर पहले ना मदद कर दे उसकी खाना लगाने में देख मा, वो बहू है, उसे बहू रहने दे न, इतना सर पर मत चड़ा भावी को श्वेता, ज्यादा मत बोला कर, बहू और बेटी में कोई फर्क नहीं होता है, जा जा कर काम कर ननत को मा का भावी से इस तरह प्यार करना बेलकुल अच्छा नहीं लगता, वो बार-बार किसी ना किसी तरह मा को भावी के खिलाफ भड़काती रहती, लेकिन कोई फाइदा ना होता, एक रोज अरे बेटे किशिन, जा, बहु को कहीं गुमा कर ला, सारा आदेन घर में काम करती रहती है, हाँ हाँ मा, हम लोग जा रहे हैं ना गोवा अच्छा जी, भावी ने तो हमें बताया भी नहीं, वैसे तो सारी पंचायत करती है, ये गोवा वाली बात क्यों छुपा गई हमसे अरे क्योंकि उसे खोद नहीं पता था बहन, मुझे टिकट सस्ती मिल रही थी तो मैंने बुक कर दिया हाँ शिखा, पाकिंग कर ले, संडे हम जा रहे हैं गोवा दोपेर में शिखा पाकिंग कर रही थी, कि सास आ जाती है ये क्या बहू, साडियां? अरे गोवा जा रही है घूमने, या फिर शादी में माई के हैं? माजी, ऐसा कुछ है ही नहीं, समझ में नहीं आ रहा, क्या रखूँ कपड़े में? आरे तेरी और श्वेता की साइस तो एक ही है, उसके कुछ माडन कपड़े ले, आकर लाटा दे ना? हाँ माजी, ये ठीक रहेगा श्वेता के पास जाती है और उससे कपड़े मांगती है ना जी ना, मैं अपने कपड़े ना दूँ, वैसे भी फैल जाएंगे मेरे कपड़े, बहुत महेंगे वाले है श्वेता मू लटका कर कमरे में आ जाती है, तो सास कहती है चल तयार हो जा, तुझे मैं शापिंग कराकर लाती हूँ गो आकी बस फिर क्या था, सास बहु निकल जाते हैं मांकेट और एक से बढ़कर एक ड्रस खरिद कर घर आते हैं पहले बता देती कि नए कपड़े दिलाने वाली है भावी को, तो मैं अपने ही दे देती ना भावी को, मुझे दिला देती नए कपड़े देख श्वेता, परिवार का मतलब सबके साथ रहना होता है, ना की सिर्फ अपना सोचना, वैसे भी तुझे अच्छे संसकार सीखने चाहिए और रही बात कपड़ों की, तो शिखा, आज से घर पर भी तू मौडन कपड़े ही पहनेगी, कोई जरुवत नहीं है ये साड़ी वाडी लपेटने की अब क्या था, घर पर श्वेता और शिखा एक जैसे रहते, एक बार पड़ोसन आती है अरे बेटा, अपनी मा को तो बुलाना जरा, बात करनी है शिखा सास को बताती है और रस्वे में चली जाती है ये आपकी बेटी बहुत बड़ी हो गई है, इसके लिए एक रिष्टा है, कहो तो बता दूँ ये बेटी नहीं बहु है, घर में सब एक जैसे ही रहता है पैसे मेरी बेटी भी बड़ी हो गई है, कोई रिष्टा हो तो जरूर बताना पड़ोसन रिष्टा लेकर उन लोगों के घर आती है, तब श्वेता की होने वाली सास कहती है हम, तो ये घर है, कितने मंजिल का है, और ये बहु ने आपकी क्या पैन रखा है, जीन स्टाप अरे भई, साड़ी बाड़ी नहीं है, क्या इसके पास देखिए, सर्दी है, तो साड़ी में बहु कैसे मैनेज करती, वैसे पैन दी है साड़ी भी देखिए, हम लोग ठेरे पैसे वाले लोग, कोई कमी नहीं है हम लोगों के पास पैसों की, बहुत पैसे हैं, जमीन, नौकर, चाकर, कार, सब कुछ है, लेकिन घर में संसकारी बहु चाहिए, समझ रही है ना साड़ कुछ कहती कि श्वेता बोल परती है हाई रे, नौकर, चाकर से लेकर जमीन, कार, पैसा, हाँ, हाँ, मुझे रिष्टा मंजूर है, मंजूर है मुझे अरे रुकजा श्वेता, मैं बात कर रही हूँ ना देखिए, हम लोगों के घर इतनी आजादी नहीं मिलेगी हाँ, कर देना मा, हाँ, करते जल्दी से सास क्या करती, बेटी की शादी ऐसे घर में कर देती है, जहां ना उनके विचार मिलते हैं और नहीं आचार शादी की बात एक रोज, फोन पर श्वेता बेटा, एक बार घर आजा, बहुत दिल करता है तुझे देखने का मा, वो घर पर बहुत काम होता है, कैसे आऊ, बड़ा घर है, लेकिन आने जाने वालों की लाईन ही लगी रहती है बेटा, मैं तो जानती थी उस घर का हाल, लेकिन तु ही नहीं मान रही थी मा, देख, हर घर का यही हाल है, तेरी बेटी को यहां घूंगट अटाने की परमिशन नहीं है, और एक तरब भावी स्कर्ट पैन कर घूम रही है बेटा, मुझे क्या पता था कि मेरी बेटी को ससुराल के नाम पर पिंजरा मिल जाएगा सास फोन तो रख देती है, लेकिन सोच में पढ़ जाती है, कि एक तरफ बेटी जिसे कोई आजादी नहीं, वहीं दूसरी तरफ बहू, जिसे देखकर लगता ही नहीं कि उसकी शादी भी हुई है, अगली रोज शिखा, अरे ओ शिखा, हाँ मा, क्या हुआ, कुछ चाहिए आपको, मैं जिम जा रही थी जिम के कपड़ों में बहू को देखकर सास को गुंगट में अपनी बेटी का खयाल आता है देख बहू, घर में बहू की तरह रहा कर, इतने टाइट कपड़े पहन कर जिम जाना पसंद नहीं मुझे, जा जाकर रोटी बना रोटी? मा अभी तो शाम की छे बजे हैं, इस वक्त रोटी? आप क्या मेरे खाने पीने पर भी पहरा है? अरे जब मर्जी तब मैं अपने घर में खा भी नहीं सकती क्या? बहू का अजीब लगता है, वो समझ नहीं पाती कि जो सास कल तक इतनी सपोर्टिव थी, उन्हें अचानक से क्या हो गया? वो किचन में जाती है, गरम रोटी के साथ दो तरक की सबजी, राइता, सलाज सब लेकर सास के पास आती है. माजी, खाना इतना सारा खाना? राक्षस समझा है क्या मुझे? रोटी मांगी थी मैंने गरमा गरम बस. पिर माजी, रोटी खाती किस से आप? सबजी तो बनानी थी न? आरा भूख मर गई मेरी तेरी बहस से, जा जाकर काम कर अंदर, पूरी रसोई साफ कर. बहु अंदर चली जाती है, थोड़ी देर में श्वेता घर आती है. अरे शीखा, जल्दी से चाय ला, पकवान बना मेरे बेटी आई है. अरे नहीं-नहीं मा, ड्राइवर बाहर खड़ा है, मैं तो घर का कोई सामान खरीदने के बहानी यहां आ गई हूँ. मुझे जाना होगा. अरे बेटा, पर कितने दिनों बाद देख रही हूँ तुझे, रहने आ जाना दो-चार दिन के लिए. आ जाओंगी मा, जब मेरी सास मरेगी तब, मैं तो रोज मन्नत मानती हूँ कि मेरी सास मर जाये तो अच्छा है. अच्छ-च्छ, जा रही हूँ मा. यह भगवान, कैसे कैसे दिन देखने पड़ रहे हैं मेरी बेटी को. सास अंदर जाती है, जहां श्वेता की जिम वाली सहली का फोन आया होता है. क्या बात है, आज जिम नहीं आई? अरे पता नहीं, यार आज मा को क्या हो गया अचानक, पर खेर, कोई नहीं.